रेवारी ब्रेकिंग शहर के मुक्तिवाडा इस्तित मुक्ति हवेली का एक हिस्सा गिरने से लोगों में हरकंप मच गया देर शाम हुए इस हाथसे में जहां कई गारिया में रेडिया चक्ना चूर हो गई वही लोगों में प्रशाशन के खिलाफ गुस्सा भी दिकाई दिया काफी जरजर हो चुकी इस सावेली को लेकर इस थानिये लोग कई बार प्रशाशन को शिकायत कर चुके है गंडम भी गोशित किया जा चुका है बावजुद इसके आज तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया रेवारी के पुराना शहर में इस तरह की एक नहीं अनेको हवेली है जो कभी भी बड़े हाथसे का कारण बन सकती है इस रही है जो कि नहीं जोड़े है जोड़े हैं जोड़े है करने वाला है क्या लगता आपनों मलविश को नोटीज वगरा भी दे रहा कि फिर भी दवस्त नहीं कर रहे परसासन काम नहीं करता या कोई बड़ी आनी होने का इंतजार कर रहे परसासन की लापर भाई समझ रहे हैं अब जो नुक्सान हुआ इसको लेकर भी आप कुछ करेंगे कि मैं नुक्सान तो करीब आदि में को नुक्सान तो बरना पड़ेगा इसको लेकर इस तरह के कोई जाओगे पुरी आवाज उटाएंगे क्या मांग करते हैं भी इसको लेकर तो आपका मेरा नाम गंश्याम स्टैनी क्या कुछ हुआ है यहां पर जो भाईजाब यह जाना के आदा कौन गंटे पहले तो मैं इसको सही रिपेर करवाने के लिए इसको मैं तो तीन साल पर जोगा देखेंगे तो अंदर जितने भी रहते हैं परिवार उन्होंने उप्जेक्शन उठाया वह मैट्यल भी मेरा खाले और मेरे को रिपेर करवाने नहीं कि कि कितने क्या कुछ नुक्सान हुआ है बिल्डिंग और दो गाडियर एक रैडी थी आपकी जान आनी इस तरह का उने का जो अपनी पुरानी बिल्डिंग है जितनी भी सहर में गिराने का कोई नोटीज वगर दे रखे इस पूब दे रखे कई वार नोटीज दे रखा है क्या लगता है मिलब परसंद को बड़ी जान आनी की को को कर रहे हैं कोशिज के मलब कोई बड़ी आनी होजे जब यह अब परसंद को बच गया कुछ होए इसको लेकर नोटीज वगर आपने कोई कभी मांग की होगी इसको लेकर रहे कि इसको गिराया जाए कंडम हो चुकी कई बार नोटीज आ लिए जी कम सकंग पचासो बार चिपका गई जिपकाते लोग यह रहने वाड़े लोग अपने अब क्या मांग करते हैं इसको लेकर बलगी इस तरह कुछ हो कितना नुक्सान मांते हैं आप अपना कम से कम बाई लाखेक रुपे का नुक्सान होगा